दक्षिन इशिया के सबसे बड़े कैंसर श्रूंखला अस्पतालों में से एक एवाई नांगिया स्पेशालिटी अस्पताल नी नागपुर में एक समर पेट फेपड़े के कैंसर यूनिट के उठखाटन के साथ कैंसर दिखभार में एक महत्वपुन्नक कदम आके बढ़ा है इससे संदर में अधिक जानकारी आज़ेट पत्रपरिशत में दिके हैं यूनिट में विशेश ओंक्लोलाजिस्ट, रेडियेशन, सैर्जिकल और मेडिकल, पैथोलोजिस्ट और रेडियोलोजिस्ट की एक टीम शामिल होगी इन वेशे शोक्यों के बीच सैयोग प्रतिक मरिश के लिए एक समन्वीत और व्यक्तिकत उप्चार द्रश्टिकों सुनेचित करेगा डॉक्टर अमीर धवन, शेत्रिय मुख्य परिचालन अधिकारी, RCO, American Oncology Institute नागपूर निकाहां के फेपड़े की कैंसर यूनिट का शुभारम, वैप अप कैंसर दिपाल प्रदान करनी के लिए एवाई के समर्थन का एक प्रभान है चिकेश फाटे, डारेक्टर फैसिलिटी, American Oncology Institute अध नागईया Specialty Hospital नागपूर ये अनाउंस करता हूँ, आज से हम लंग कैंसर यूनिट हमारे हॉस्पिटल में पूरी तरह से चालू कर रहे है वो लंग कैंसर यूनिट का मुख्य उद्देश ये रहेगा कि पेशन का पूरी तरीके से अर्ली डिटेक्शन होगा, एडवांस ट्रीटमेंट उनको दिया जाएगा एडवांस ट्रीटमेंट में पूरी तरीके से जो इमेजिंग से रिलेटेड डियागनोस्टिक सर्विसेज रहती है, पेट स्कैन, सीटी स्कैन, वो हमारे यहाँ पे अविलेबल है उसके बाद में treatment modalities में जो radiation से related services है वो हमारे पास available है हमारे पास दो radiation machines है जो यो patient को comprehensively treatment के लिए help कर सकते है उसके साथ ही हमारी पूरी team में dr. दीपक मुठरेजा जो senior most pulmologist है उनका experience के साथ ebus करके एक technique हमारे पास है जिसमें patient का lung से related पूरी animalism date कर सकते है dr. बंगेश है हमारे साथ जो patient को radiation से related पूरी तरीके से advanced technique and modalities से help कर सकते है dr. सत्यम सितार्थ जो हमारे medical oncologist है वो patient को जबी भी chemotherapy लगेगी या patient को immunotherapy से related requirements रहेगी he will be available in our premises फेप्टिक आप cancer एक महत्वपुर्ण स्वास्त चिंता है और हमारा लक्ष नाखपूर और आसपास के शेत्रों में मरीशों को एक ही चक के नीचे अत्यादुनिक निदान उन्नत उप्चार और उचित देगभाद प्रदार करना है camera person राजकुमार मोहड के साथ शितिजाद देशमुक की रिपोर्ट